हेलो गाइस, मेरा नाम है आदर्श। तो भाई जब से OnePlus Nord 2 आया है तब से बस इसकी blast की बातें बढ़ती ही जा रही। जैसे मैंने आपको कुछ दिन पहले वीडियो बना के बताया था कि भाई एक बंदा था जिन्होंने भाई प्रॉपर ट्विटर पे बताया था कि भाई मेरी वाइफ है, सुबह सुबह जा रही थी और उनके बैग में फ़ोन रखा था और वो जल गया, blast हो गया। बाकायदा उन्होंने बराबर फ़ोटोज़ भी खींच के डाली हुई थी, तो वो बहुत लोग ने वेरीफाई भी कर लिया था। बाद में फिर oneplus वालों ने कंपनसेशन बात की, फिर उनका ट्विटर हैंडल डिलीट करवा दिया। सेकंड बात की जाए, एक बंदा और था जिन्होंने बोला कि भाई जो मेरे फादर है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, वो जा रहे थे और उनका भी फ़ोन फट गया, लेकिन भाई उन्होंने कोई भी फ़ोटो नहीं डाली है। दो टाइम तो हो गया, oneplus वालों ने भाई बातचीत करके वो मैटर सुलझा दिया। लेकिन भाई अब जो अब की बार oneplus वाले बहुत गंदा फंसने वाले, क्योंकि अब की बार जो एक फ़ोन फटा वो एक लॉयर का फटा है। और आपको पता है कि भाई लॉयर जो होते हैं उन्हें कानूनी कार्रवाई के बारे में कितनी ज़्यादा नॉलेज होती है, उनका काम ही यही होता है। तो कौन सा लॉयर है, अब के आगे प्रोसेस होने वाला है, आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले। तो चलिए फिर आरंभ करते हैं। तो बात कर लीजिए भाई अब की बार जो तीसरा smartphone है वो कैसे फटा है। तो एक लॉयर है जिन जो दिल्ली में रहते हैं, जिनका नाम है गौतम गुलाटी। वो क्या है, सुबह सुबह का टाइम था, वो अपने चेम्बर में बैठे हुए थे। उन्होंने OnePlus Nord 2 recently ही परचेस किया था और उसकी जो बैटरी तो 95% तक चार्ज था। लगभग सुबह अब 10-11 बजे का टाइम आप समझ सकते हो। अपने सुबह चेम्बर में बैठे हुए थे और उनके जो कोट होता है, जैसे कि आपको पता है ब्लेजर्स पहनते हैं जो वकील्स होते हैं, वो ब्लेजर के अंदर उन्होंने फ़ोन रखा हुआ था और वो थोड़े थोड़े हीट होने लगा। ठीक है, वो यूज भी नहीं कर रहे थे, ना ही चार्ज कर रहे थे। 95% फ़ोन चार्ज था, उनकी जेब में रखा हुआ था। ऑटोमेटिक हल्का हल्का हीट उन्हें महसूस हुआ, तो उन्होंने देखा, बोला कि थोड़ा कुछ हो सकता है, फ़ोन हीट होता ही रहता है। फिर अचानक से एकदम से बहुत ज़्यादा हीट होने लगा, तो एकदम जल्दी से उन्होंने ब्लेजर यानी कोट उठा के बाहर फेंका, तो उसमें फ़ोन तुरंत ही जल गया। जल भाई ये तो वकील है, इन्होंने साफ साफ बाकायदा फ़ोटोज़ भी डाले हुए, जैसे कि आप देख रहे हो फ़ोन जो पूरी तरह से जल के राख हो चुका है, जो कैमरा का मॉड्यूल है वो बाहर फेंका गया है। और भाई बहुत ये ख़राब बात है, क्योंकि भाई इन्होंने तो जल्दी से निकाल दिया, अगर कोई अगर पैंट की जेब में रखा हुआ था तो भाई पैंट कैसे उतारता, आप एक बार खुद ही सोचिए। प्लस उसका पूरा पाँव भी जल जाता, लेकिन इनके साथ ये बच चुके हैं, इनके साथ बहुत बड़ा हादसा होने से बच गया। लेकिन अब की बार जो है एक वकील है, इन्हें सारी कानूनी कार्रवाई का पता है। तो फर्स्ट टाइम क्या हुआ कि उन्होंने भाई ट्विटर पे बराबर बाकायदा फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने फ़ोटोज़ अपलोड की बराबर बाकायदा, प्लस फर्स्ट ऑफ ऑल तो इन्होंने फ़ोटो सारी डाली फ़ोन्स की होती है। सेकंड इन्होंने Amazon का बिल भी डाला है और इनका जो ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स सबसे ऊपर वाला जो आता है, सबसे हैवी ड्राइवर वाला रैम वेरिएंट, बारह जी बी रैम और टू फिफ्टी सिक्स स्टोरेज, वो इन्होंने परचेस किया था कुछ दिन पहले। नया नवेला फ़ोन था भाई, वो पूरी तरह से blast हो गया, बाकायदा इन्होंने बताया भी है। माई स्मार्ट प्राइस करके एक वेबसाइट्स भी है जिनका एक यूट्यूब चैनल भी, बहुत अच्छे खासे यूट्यूबर्स भी हैं, उनकी वेबसाइट्स पे उन्होंने अच्छी तरीके से बाकायदा इंटरव्यू दिया है।
बराबर बाकायदा भी बताया भी, और उन्होंने इनका ईएमआई नंबर भी बराबर अच्छी तरह से चेक किया है, क्या बाहर कोई इनकी गलती की वजह से तो फ़ोन तो नहीं फटा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं, एक्सटर्नल फैक्टर्स कोई भी नहीं। और भाई बात की जाए तो oneplus वालों ने इनसे भी कांटेक्ट किया कि भाई आपका फ़ोन दिखाइए, हम चेक करते हैं क्या इसका कारण है, क्या रीज़न है क्यों ये फ़ोन फटा है। तो भाई गौतम गुलाटी जी ने साफ साफ मना कर दिया है भाई अब हम ऐसा काम नहीं करेंगे। और भाई उन्होंने बाकायदा ये भी बताया कि हम आपके ऊपर केस करने वाले हैं और आपने जितने भी OnePlus Nord 2 बेचा हुआ है सब कुछ आप रिटर्न लीजिए, क्योंकि भाई अब आप खुद ही उसे फ़ोन फट जाना बहुत बड़ी बात होती है, तो कुछ भी हो सकता है। इन्होंने साफ साफ बताया हुआ है oneplus का फ़ोन है, oneplus वालों को नहीं दिया, तो अब इन्होंने केस भी करने का सोचा है, पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट फिक्स है। अब आगे देखते हैं oneplus क्या करती है, क्योंकि भाई एक बहुत बड़ा एक फैक्टर निकल गया था। आप खुद ही सोचिए अचानक में फ़ोन फट जाए तो क्या हाल होगा, आदमी के जान के खतरे के ऊपर आ सकता है। हालांकि कुछ इस पहले एक ही दो केस था तो चलिए चल जाता है, लेकिन भाई आप इन्होंने खुद बाकायदा एकदम अच्छी तरीके से प्रूफ के साथ में दिया है, तो ये बहुत गलत बात है। oneplus को ये पूरी अच्छी तरह से ध्यान देना चाहिए, पिछली बार की तरह नहीं कि भाई ट्विटर अकाउंट डिलीट करवा दे, काम खत्म कर दे, कंपनसेशन दे दे। अब की बार तो भाई वकील, ये बंदा वकील है और ये एकदम अच्छी तरह से कार्रवाई ये ज़रूर करेंगे। तो चलिएगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद जो बेल आइकन है उससे भी दबाएं और एक्साइटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।